कि नमस्कार दोस्तों सीखो सिखाव चैनल पर आपका स्वागत है मैं हूँ तुलसी मातो और आज का जो मेरा वीडियो है वो है पैटन अस्टार्म टूल पो आपने अस्टार्बतूल का किस तरह से यूस्स कर सकते हैं और इसे कहा कहां पे यूस्ट कर सकते हैं जब कभी में 요 neighborhood बीडियो इसकी notification आ जाएगी और एक बडर आपके पास notification आगई तो आप जब चाहें वर देख सकते हैं तो चलिए आज की विडियों पे तो यह देखे मैंने फॉट्न कर लिया है और यहां से मैंने प्रतिंब टूल सेट करले यहां पर ड़ी करते हैं को फॉट्टो लाते हैं यह दिख्या मेरे पास एक फोटो है और इसे जो है मैंने गूगल से डाउनलोड की है तो जिनकी फोटो है जिनकी इमेज है क्रेडिट उन्हीं को जाता है तो जैसे कि मैंने यहां से पैटन स्टाम्ट कुल सेलेक्ट किया तो यहां पे देखिए आपके पास ऑप्सन जायते है है एक तो सबसे पहले साइस का में हाड़ेस और यहां से आप कोई भी जो है ब्रस सेलेक्ट कर सकते है को जी Canot यहां से आप बरस का पेनल से अपन कर सकते हैं अगर आ अगर आप दूसे नहीं जानते थौऑ होग मैंने पिछले वीडियों आप छिरूर देखें मैंने उसक्रे बता है कि इस्टरा से यूज़ किया जा घर्सक्राइब यहां से yard यह ठीक है चलिए यहां मैं उसे इसे close कर डेता हूं फिर यहां पर दिया है mode दिया हुआ है ओर इस mode का भी आप यूज़ कर सकते हैं, overlay दिया हुआ है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, मैं normal करता हूँ, opacity दिया हुआ है, यहाँ पर flow दिया हुआ है, और यहाँ पर दिया हुआ है, यह जो है pattern, अगर आपके पास इतने सारे pattern नहीं आते हैं, तो आपको क्या करना है, reset pattern और यहाँ पर देखिये, और यहाँ पर देखिये, यहाँ पर आपके pattern आ जाते हैं, तो यहाँ पर इसे जो है, आप किस तरह से देखना चाहेंगे, वह चीज़ है, यह बड़े-बड़े दिखेंगे, अगर आपको text only है, तो इनका नाम दिखाए देगा, यहाँ पर दिखेंग अगर आपने कोई पैटन है, उसे बनाया हुआ है, तो अगर आपको सेब करना है, तो आप यहाँ से सेब कर सकते हैं, और यहाँ पर देखिये, रिप्लेस पैटन दिया हुआ है, अब रिप्लेस भी कर सकते हैं, अब यहाँ पर देखिए, यह पैटन है, बस आपको यहाँ अगर OK करते हैं तो यहां पर जो pattern है वो हट जाएंगे और जो मैं new अभी add कर रहा हूं वो आ जाएंगे जिसे में OK किया तो वो देखिए पुराने pattern जो हट जाते हैं और नए pattern आ जाते हैं अब यहां से आपको जो pattern पसंद हो उसे select इस तरह से कर लिए और यहां पर आप आके draw कीजिए यह देखिए वो pattern यहां पर आना शुरू हो जाती है यह देखिए मैंने बरस को थोड़ा सब्सक्राइब इस तरह से जो आप उसे यहां पर ड्रौ कर सकते हैं अब यह जो opacity है अग अगर यहां से बढ़ा दूं तो आपको और अच्छी मेरा यह देखिए अगर opacity को कम किया है तो कम क्या हुआ है तो यह देखिए एक बार हमने बरस यहां पर यूज किया दुबारा यूज कर रहा हूं तो थोड़ी से घरी होगी फिर अगर तिसरी बार में यूज करूं तो और घरी होगी चौति बार यूज करूं तो यह पूरी कलर पर मैच कर जाएगी लेकिन अगर यह मेरा अंड्रेड है और फ्लो अगर कम है फ्लो में तरकता हूं तो क्या करना आपको माउस को एक बार क्लिक करना है तो फिर आना है तो यह देखिए इसकी कलर जो है बढ़ती ह महती जाएक ये दिखें जितनी बार हम बश्रूज इस क्युक्त करेंगे उतनी बार वह होगी होती है तो यह था ओफिसिटी और फ्लो अब यहां पर देखें श्रुस द्याएं इसका क्यास है क्लिक कियो है तो स्टिया नहीं है आपको खेक्र टेकर हो यहां पर चेक नहीं है अब क्लिक करने यह देखिए यहां प्लिक करता हूं और यहां पर टाइब अगरमें पॉल्ट करता हूं तो क्या होता है कि यह जो pattern हमने लिया हुआ है ठीक है यहाँ प्वह pattern ड्रो नहीं होगी वो जो color है वो यहाँ पर ड्रो हो जाएगी यह देखिए मैं से यह अंचफ बढ़ी अब चाहें तो यहाँ पे new layer है new layer लेके भी आप pattern का use कर सकते हैं फाइदा यही ओके अब मैं इस फोटो पर आता हूं खो है और आप यहां से जो मोड ऐसे ऑपर ले कर देते हैं और अब देखे मैं यहांस फैंट करता हूं तो इसे जो हमने overlay करी दिया हुआ है अब मैं अगर new layer पर हूँ तो overlay तो मैं यहां से करी सकता हूं यह देखिए overlay हो गई अब इसे यहां पर जितने mode है एक एक करके मैं देख सकता हूं लेकिन इस पर नहीं होगा क्योंकि यह जो है effect यह जो मैंने अभी ड्रोग किया इस पर जो है अगर चाहिए कि मुझे यहां पर और थोड़ी से चाहिए तो आप यहां पर और पर सकते हैं इस तरह से दिखिए अगर आप आप आपने जो है background image पर कर दिया अपनी image पर कर दिये तो आप उसे हटा नहीं सकते हैं आपको undo करना होगा ओके अब इस पर यहां से आप color भी कर सकते हैं तो यह था दोस्तों अब जो है आप अपना खुद का pattern किस तरह से बना सकते हैं तो चलिए उसके लिए तो सबसे पहले आपको फोटो को में तो हटा देता हूं कोई और फोटो लाता हूं यह दिखिए मेरे पास एक जो है इस सेलेक्शन बना लिए अब क्या करना है और नीचे वाली जो लेयर है इसे आप यहां से जो आइक का इकोन है इस पर क्लिक करती किए यह दिखिए हमरे पास आ गई है इसे यहां पर रखेंगे इसकी और कोपी करेंगे Ctrl जे से और यहां पर आपको लाना है आपको न पहले देखिए मेरा पहला जो है layer select है और shift दबाके मैं इस पर भी select कर लेता हूँ right click करूँगा और यहां पर देखिए merge layer इसे merge कर देते हैं तो दोनों एक हो जाएगी फिर इसकी हम control जेसे copy कर लेते हैं और इसे में थोड़ा से इधर लिया कर आता हूँ करते हैं right click और यहां से देखिए flip horizontal इंटर करते हैं आपकी बार फिर में दोनों को जो है select करूँगा पहला मेरा select है shift दबाके इस पर click करूँगा दोनों select हो जाएगी right click यहां पर देखिए merge या फिर आप control प्लस इभी कर सकते हैं कि यह जब हो जाए तो आपको control को दबा के रखना और यहां पर click कर देना यह selection हो जाएगी फिर कि इमेज पर आईए और यहां से crop कर दिजिए यह selection हटाने के लिए आपको select पर आना है और यहां देखिए यह selection हट जाएगी अब इडिट पर आईए यहां पर देखिए define pattern दिया हुआ इस पर click कर दिजिए और यह जो pattern है इसका क्या आप नाम देना चाहते हैं उस नाम से आप ok कर दिजिए इसे close कर दिजिए अब हमें इसकी जुरुत नहीं है यह देखिए इस पर हमें वह pattern चाहिए तो मैं इस pattern पर आता हूँ यह देखिए इस pattern पर और यहां पर सबसे last में आपको वह pattern जो आपने बनाया है वह मिल जाएगा और यहां पर वह ड्रॉ कीजिए यह देखिए हमारे प तो इस तरह से जो है आप अपना pattern बना सकते हैं मैं आपको और एक example देखे दिखाता हूं यह जो फोटो है आप कोई भी area यहां पर selection कर लिए मैं यहां से कर लेता हूं कर लिए कंट्रोल जीए से copy कर लेते हैं इसे उप कर देते हैं इसके और एक चंक्रोल जीए से इसके और कूपी कर लूँगा मैं और यहां पर इस तरह से कंट्रूल टी करूँगा राइट क्लिक और फिलिफ फरिफ यह देखे हो गई है दूनों को मर्ज करेंगे यह जो सेलेक्शन है इसे अटाने के लिए आपको कंट्रोल प्लस डी कर दीजे यह जाएगी अब इडिट प्याइए यहां से डिफाइंट पैटन और नाम आप दे सकते हैं और इसे सेफ कर दीजें है ओके अपना पैटन जो हमने बनाया है यहां से देखते हैं यहां पर नीचे पैटन और इसे यहां से इस तरह से आप ड्रॉक्त यह दिखें तो दोस्तों यह था आज का मेरा वीडियो आप जो है पैटन स्टांप टूल की तरह यूज़ कर सकते हैं और जैसा कि मैं हमें सा कहता हूँ कि अगर मेरी वीडियो आप लोग अच्छे लगते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल एंड लाइक और फोटो सॉप से रेल पाइब लाइब भाइब लाइब